नमस्कार किसान साथियों, F2DF mobile app और F2DF website आज पालेराम आर्य जी के पास आई हुई है, जो एक जैविक खेती करते, जैविक किसान है और 1980 से ये जैविक खेती कर रहे हैं। तो सबसे पहले दादाजी आपका स्वागत है हमारे चैनल के ऊपर।
धन्यवाद आप।
जी, तो एक बार हमारे जो साथी हैं उनको बताइए कि जैविक खेती आपके दिमाग में ना, जैसे कि हरित क्रांति आया था जिसमें पेस्टिसाइड और स्प्रे का और रासायनिक खाद का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था, तब उस वक्त भी आप पेस्टिसाइड, स्प्रे और रासायनिक खाद से कैसे दूर रहे, कहाँ से प्रेरणा मिली है?
मेरा खेत में कम से कम मतलब जहर पड़ा है और हमें जो खाद गेरे कर दे उसमें कणक और गिर जे कर दी।
अच्छा।
हमने हिसाब लाया कारण के है।
हम्म।
आज हमारी जो कैप्टी थी उसका पानी में मतलब नाइट्रेट था।
अच्छा।
टेस्ट करवाया तो उसमें मिला मतलब एक पानी में 20 किलो नाइट्रेट मतलब यूरिया उसमें चला जाए खेत में।
ठीक है।
उस टाइम के बाद हमने खाद डालना बंद कर दिया डीएपी के बगैर।
ठीक है।
अच्छा उसमें तो फिर ऐसा होया हमने मतलब यूरिया का रेटों का नहीं पता रहा के रेट है और फसल पूरी साठ बासठ मन की पैंसठ मन तक की औसत दिए कर दी वो।
ठीक है। ठीक है।
अच्छा उसके बाद फिर ही बोर लग गए तो पानी का मतलब उसमें प्रभाव दूसरा पड़ गया।
ठीक है।
ईवा हमें जैविक खेती करते हैं।
हम्म।
एक ड्राम मतलब 200 लीटर पानी, 10 किलो देसी गाय का चलेगा सारा सौदा, मतलब ये दशौरी का नहीं।
हाँ। ठीक है। हाँ, मतलब देसी गाय जो जर्सी है वो दिसौरी बोलते हैं एक तरह से।
और नहीं नहीं वो दशौरी है, हाँ वो दशौरी है, बाहर कड़ंगा वो तो सारा।
हाँ हाँ बिल्कुल, मतलब जितनी भी साहिवाल है, गिरी है, जो अपनी देसी गाय है ठुड वाली, तो वो सारी देसी गाय है।
राठी है, हाँ वो सारी देसी, जो भारत की नस्ल है वो सारी देसी, चाहे कौन सी कौन में भी हो।
हाँ, वो सारी देसी है, बिल्कुल।
जिस तरह गिर है वो गुजरात की है, ये स्त्रियाँ साहिवाल ये पाकिस्तान में शहर है उसका नाम है, वो भी देसी है।
ठीक है जी। हाँ। हाँ, ठीक है। अच्छा एक बात आइएगा, जैसे कि अब जैविक खेती जब आपने अपनाई तो किस किस कठिनाई का सामना किया था आपने, क्या क्या समस्याएं आई थी?
हम्म। मेरे पे कोई समस्या नहीं आई। हमने मतलब ये हाथ की वाह मतलब थोड़ी खेतड़ा है वो जीरो बजट है वो तो तैयार, उसमें कोई खर्च
हम्म। हाँ, जीरो बजट, क्योंकि सबसे पहले के जीरो बजट किस लिए मैं दर्शकों को बता दूं कि पहली बात तो बीज नहीं खरीदना पड़ता मार्केट से, जो जेनेटिक बीज यूज करा है आजकल जीएम बीज, वो नहीं खरीदना पड़ता, उसका पैसा बच जावा है।
ठीक, ठीक,
और दूसरा पैसा बच जाता है जो अपने रासायनिक खाद को डालनी पड़ती, डीएपी यूरिया नहीं डालना पड़ता, वो बचत हो जावा है।
हाँ वो भी वो बचत है।
और तीसरा सबसे बड़ा जो स्प्रे करा है उसकी बचत हो जावा है।
और शुरुआत जो हुई थी मतलब जीरी लगा रखी थी हमने, उसमें सिर्फ नहर का पानी था, कोई केमिकल खाद नहीं दिया।
हाँ।
और हम आए करता बोर का या कैप्टी का कह लो।
हाँ।
अच्छा वो मतलब बिना खाद दवाई की थी, उसका नहीं दूर तक पता लग गया करता भाई इसमें कोई बीमारी नहीं है, जितना भी था वो चार एकड़ था, दो था, जो भी।
ठीक है। हाँ।
अच्छा उससे मतलब अंदाज़ा आया भाई मतलब ये जहर ना गिरा तो बहुत बढ़िया है।
मतलब हाँ।
और जितनी बीमारी आवेंगी तो जितना हम जहर गिरांगे, खाद दवाई गिरांगे, मतलब जितना खाद गिरांगे उतनी हमने दवाई चाहिएंगे।
बिल्कुल, ये बात बहुत आवश्यक है।
आ,
अच्छा एक बात बताओ, जैसे कि फसल है, अब स्प्रे नहीं करा, जो कीड़े वगैरह है फसल ना खा जावा है या फिर खरपत खरपतवार हो जावा है, तो उनको बिना स्प्रे के कैसे कंट्रोल कर सको हो?
हम्म, उसके लिए तैयार है मतलब जिस तरह ढाई किलो नीम की पत्ती ले ली या खड़ी ले ली उसकी, और धतूरा वो भी ढाई किलो ले ले, और नीम के पत्ते तो इसमें आ लिए हूँ मेरे ख्याल।
ठीक है। हाँ। ठीक है। जी। हाँ।
आक है और जिस तरह अदरक ले लिया आधी किलो, मतलब एक ड्रम के लिए करना है तो तैयार।
जी। ठीक है।
आधी किलो, एक किलो हरी मिर्च मतलब बहुत कड़वी तिखी हो, तमाकू, ये मतलब सारे कूट छेत के तैयार कर कर इसमें कढ़ाई में बालो उसने या किसी कनस्तर जो भी है वो मतलब आगे मतलब एक किला में 200 लीटर पानी और 5 लीटर वो गुड़ उसके में तैयार करो, कोई कीड़ा मकोड़ा खेत में नहीं मिलेगा।
हाँ। हम्म। हाँ। ठीक है। हाँ। ठीक है। कोई कीड़ा मकोड़ा तो वहां तक कंट्रोल हो जाएंगे।
हाँ, वहाँ से कंट्रोल हो।
बिल्कुल। और जो खरपतवार हुआ है उनको कैसे कंट्रोल?
खरपतवार की अभी तक कोई दवाई नहीं है देसी, उठा के थोड़ी दिक्कत आवे, मैं तो अपना हाथ तक खड़का ले करदा।
ठीक है। जी। हाँ ठीक है, मतलब है किसान मेहनत कर सका है, मेहनत करके कंट्रोल करो उसने।
हाँ, उसमें मतलब कोई दिक्कत नहीं थी अपनी, उससे कंट्रोल हो जाता जितना मैं अपना ऑर्गेनिक करूँ था।
बिल्कुल। अच्छा एक बात बताओ, जैसे आप ऑर्गेनिक खेती करने लग रहे हो, जैविक खेती करने लग रहे हो, उगा दी, ठीक है, सब कुछ हो गया, फसल पक्का तैयार हो गई, उसके बाद समस्या क्या हुआ किसान सबसे बड़ी?
हम्म। बिक्री के लिए समस्या है, लोग जेब का नहीं देखे, जेब में तो पैसा ज़्यादा निकलना चाहिए, तो उसमें जहर खाने तैयार हैं वो, उनने स्वास्थ्य नहीं चाहिए।
हाँ। <laughs> बिल्कुल, मतलब आप बिल्कुल ये बात दादा ने बहुत सही बताई, बहुत अच्छी बताई है कि जो सबसे बड़ी समस्या क्या है कि लोग जहर खरीदना तैयार है, सस्ती गेहूं खाने तैयार है, जैविक खेती की तरफ जाने को लग रहे, जैविक गेहूं खाने तैयार कोई हो रहे, और यह कहीं ना कहीं समस्या है, मतलब ग्राहक नहीं मिलने लग रहे, सबसे बड़ी बात तो यह है।
हाँ, ग्राहक की कमी है, इस करके हमें अपनी काबू की कर लिया, मतलब ज़्यादा गाहक देखने की जरूरत नहीं।
ठीक है, मतलब आप
अगर गाहक होंगे तो फिर और ज़्यादा कर दे हमें।
मतलब जैसे कि अपना घर का सारा ख- घर में जो यूज करा, हाँ जैविक गेहूं, वो सारा जैविक, ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ, वो सारा जैविक है,
कम से कम जहर फ्री खाना खाने लग रहे हो, उसका आयु भी बढ़ा है आदमी की कहीं ना कहीं, और आगे डॉक्टर का कोई पैसा भी खर्च नहीं हो।
बीमारियों से बचेगा, बचेगा उससे।
ठीक है। अच्छा ये बताओ, लास्ट बार डॉक्टर के कद गए थे?
डॉक्टर के तो रहे तो मैंने जाने की जरूरत को नहीं पड़ती, क्योंकि जिस दिन था हमने जैविक सौदा तैयार कराया था, मतलब हमारा घर से डॉक्टर तो छुट्टी कर गया था।
<laughs> ये बहुत अच्छी, हाँ हाँ बिल्कुल ये अच्छी बात है, क्योंकि जैविक खावांगे तो सबसे बड़ी जो समस्या है ना कि डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं, आदमी बीमार ही कोई नहीं होता। आजकल सबसे बड़ी दिक्कत तो जितनी भी कैंसर की प्रॉब्लम है या जितनी दुनिया भर की प्रॉब्लम चल रही है ना आजकल, वो सारी सारी कहीं ना कहीं रासायनिक खेती की जड़ है।
हाँ, इसमें कोई दो राय नहीं, दो बार मनाया जा हो चुके हैं। हमारा भतीजा कह रहा चाचा ने कहे जे इस पे जैविक पे ना उतरे तो ट्रांसफर हो लेंदी उरे ते, मतलब हमने कोई दिक्कत नहीं आई उसमें।
हाँ हाँ बिल्कुल ये बात सही है। नहीं ये बहुत अच्छी बात बताई आपने, कहीं ना कहीं बहुत दर्शक देखने लग रहे हैं, उसने समझेंगे और इस बात ने कहीं ना कहीं लागू करेंगे कि जैविक खेती की तरफ बढ़ाए या जैविक जैविक खाने की कोशिश करें।
हाँ, बढ़ेंगे, देखा दाखी मतलब आवे तो होंगे, इस पे थोड़ा टाइम लगेगा, आना पड़ेगा उन्हें हर हालत में।
बिल्कुल, क्योंकि जरूरी भी है आज के टाइम पर जैविक खेती और मजबूरी भी हो रही है आज के आज के वक्त में तो।
पंजाब का एक गांव है जो मतलब मैंने देखा नहीं, उसका नाम मेरे ध्यान से उतर रहा है, वहाँ का मतलब कोई भी रिश्ता लड़की का नहीं लेवेगा और ना उस गांव में लड़की देगा, क्योंकि वहाँ पशु तक भी बांझ हो चुके हैं, जितने खाद दवाई उसमें पड़े हैं मतलब हद से ज़्यादा है,
जी। हम्म। अच्छा। बिल्कुल, ये जो बहुत चिंता का विषय है, क्योंकि आज आज का वक्त में ना सबसे बड़ी समस्या ही इस चीज़ की है कि रासायनिक खेती यूज करने लग रहे हैं, खाद डालना है, स्प्रे करा है, जिसका सीधा इफेक्ट है आदमी का शरीर पर पड़ने लग रहा है।
बांझ पड़ा लिया उसमें
बिल्कुल
एकदम, जो हम खा रहे हैं वो मतलब उसमें जहर तो आए आ रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं।
बिल्कुल सही बात है आपने या और दादाजी एक बात बताओ, जैसे कि जब हम आप तक मिले, हमने हमारी ऐप के बारे में बताया, वेबसाइट के बारे में बताया, F2DF के बारे में, फार्मर टू डायरेक्ट फैमिली जो भाई किसान का खेत है सीधी चीज़ एक परिवार की रसोई तक पहुँचा सका, तो आपने कैसे फ़ायदा मिल सका है इस जैविक खेती करते हुए?
ठीक। जैविक खेती ऐसा है कि मतलब जिस तरह इंटरनेट में डाल दिया तो मतलब गाहक ने पता लग जाए फलानी चीज़ मतलब उठाया यो अनाज मिलेगा आपने मतलब बिना किसी जहर के, जहर मुक्त।
हाँ, बिना खाद का, बिना जहर का, बिल्कुल हाँ।
हाँ, और उसने खरीदने में दिक्कत नहीं आवेगी, मतलब उन्हें पता लगेगा सीधा उठा गाहक आ जाएगा।
हाँ।
और अगर उस गाहक ने ना पता हो तो बेचने वाला में दिक्कत है, वो अपना खेती वो करना छोड़ जाएगा, वो अपने काबू भी करा जो हमने चाहिए बस।
बिल्कुल सही बात है कि हमारी ऐप का सबसे बड़ा फ़ायदा जो व्यक्ति खेती बाड़ी नहीं करता उसको ये होगा कि भाई ग्राहक जो उगान लग रहा है ना उस तक पहुंच गया, किसान तक पहुंच गया वो, और किसान का फायदा होगा कि उसे ग्राहक मिल जाएंगे बढ़िया।
हाँ, दोनों को फायदा है उसमें, क्योंकि उसने भी असली चीज़ मिल जाएगी और जो बिक्री करने वाला मतलब पैदा करने वाला उसने दो पीछे ठीक मिल जाएंगे, उसकी मेहनत का फल मिल जाएगा।
बिल्कुल हाँ, बिल्कुल सही बात है कि मेहनत का फल मिलेगा। और सबसे मुख्य बात ये है दर्शकों, हमारे किसान साथियों, कि जैविक खेती की ना सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि वो ग्राहक तक नहीं पहुंचने लग रहे सीधे। यहाँ पे सबसे बेस्ट चीज़ ये होगी कि जो किसान उगाने लग रहा है ना, अगर सीधा करेगा तो वो ग्राहक तक पहुंचेगी, ग्राहक आप तक पहुंचेगा तो फायदा आप ना होगा, हमारे किसान साथी ना होगा, और जो दूसरे बाकी दर्शक हमारे जो खेती बाड़ी नहीं करते उनको ये फायदा होगा कि उनको बढ़िया चीज़ मिल जाएगी, प्योर चीज़ सिर्फ किसान देश का, बाकी कोई दे ही नहीं सकता।
नहीं दे सकता।
बिल्कुल सच्चाई यही है, इसको जितना जल्दी समझोगे उतना फायदा है। और हमारी मोबाइल ऐप पर वेबसाइट ने यूज़ करो, डाउनलोड करो हमारी मोबाइल ऐप को, प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, कोई खर्चा नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, आपने कोई निजी जानकारी देनी को नहीं, जाओ डाउनलोड करो, यूज़ करो, फ़ायदा अपने आप मिलेगा आपने। और सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि एक बात देखो, किसान वही उगाऊगा जो उपभोक्ता की डिमांड हो गई है, उपभोक्ता की डिमांड आज जैविक खेती हो रही है, बस आप उस उपभोक्ता तक पहुंचो, डायरेक्ट उससे संपर्क में आओ, जो उसको चाहिए वो अपना खेत में उगाओ, अपना रेट मिलेगा और सामने वाले को उसका मनचाहा सामान मिलेगा, फायदा दोनों का है। तो ऐसी वीडियोस हम आपके लिए बना के लेके आते रहेंगे, आप हमसे ऐसे जुड़े रहिएगा, हमें ऐसे प्यार देते रहिएगा। धन्यवाद।